उतार चढ़ाव के बीच बीएसई सेंसेक्स 34 अंक की मामूली गिरावट के साथ लगातार दूसरे दिन नीचे आया। लेकिन अच्छी खबर तो यह है कि Money9 ने यूट्यूब पर एक लाख सब्सक्राइबर्स का आंकड़ा पार कर लिया है। इतने कम समय में आपने जो प्यार Money9 को दिया है उसके लिए हम आपके दिल से आभारी हैं। आप अपना प्यार, अपना साथ ऐसे ही Money9 के साथ बनाए रखें और हम भी पूरी कोशिश करेंगे कि आपकी समझ को, आपके ज्ञान को बढ़ाने वाले कार्यक्रम लगातार लेकर आते रहें। नमस्कार, मैं हूं वरुण। स्वागत है आपका पसंदीदा आपके prime time show money time में, जहां आपको मिलती हैं आपकी जेब, आपकी जिंदगी से जुड़ी खबरें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सफर। और आज की पहली खबर है कर्ज से जुड़ी हुई। भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक समीक्षा बैठक शुरू हो चुकी है। ऐसा कहा जा रहा है कि महंगाई पर काबू पाने के लिए ब्याज दरों में शून्य दशमलव दो पाँच से शून्य दशमलव तीन पाँच फीसदी की बढ़ोतरी हो सकती है। बीते दिनों महंगाई दर में नरमी और आर्थिक वृद्धि में कमी के संकेत दिखने लगे हैं, जिसके चलते यह उम्मीद है कि इस बार ब्याज दरों में बढ़ोतरी सामान्य ही रहेगी। महंगाई दर जनवरी से ही रिजर्व बैंक के छह फीसदी के संतोषजनक स्तर से ऊपर बनी हुई है। आरबीआई ने मई में अचानक रेपो दर में शून्य दशमलव चार शून्य फीसदी की बढ़ोतरी की थी। इसके बाद तीन बार प्रमुख नीतिगत दर रेपो में आधा आधा फीसदी की बढ़ोतरी की जा चुकी है और इस समय रेपो दर पाँच दशमलव नौ फीसदी है। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास एमपीसी की तीन दिन की बैठक के समापन पर बुधवार यानी सात दिसंबर को द्विमासिक मौद्रिक नीति की घोषणा करेंगे। अगर आप भी Facebook, Google पर न्यूज़ पढ़ते हैं तो ये खबर आपके लिए है। जल्द ही आपको सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर न्यूज़ कंटेंट पढ़ने के लिए पैसा देना पड़ सकता है। न्यूजीलैंड सरकार इसके लिए कानून बनाने जा रही है। इस कानून के लागू होने के बाद मेटा और अल्फाबेट को उन खबरों के लिए मीडिया कंपनियों को पैसा चुकाने होंगे जो उनके फीड पर दिखाई देंगी। नया कानून ऑस्ट्रेलिया और कनाडा में बनाए गए कानूनों के जैसा होगा। न्यूजीलैंड सरकार का ये मानना है कि इस कानून से लोकल मीडिया कंपनियों को फायदा होगा। सोशल मीडिया कंपनियों को उनके साथ समझौते करने होंगे। ऑस्ट्रेलिया ने एक बार इस बारे में 2021 में एक कानून बनाया था। न्यूज़ के लिए पैसा देने पर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म भी यूजर्स से पैसे मांग सकते हैं।
होम लोन लेने वालों के लिए, होम लोन लेने वालों को अब नहीं करनी होगी पेपर वर्क की ज़रूरत नहीं होगी। Electronics and information technology ministry ने कई नए तरह के कॉन्ट्रैक्ट को डिजिटल बनाने पर जोर दिया है। इससे जल्द ही पेपरलेस होम लोन का सपना साकार होगा। अभी होम लोन एप्लीकेशन प्रोसेस बहुत थकाऊ है, ब्रांच के कई चक्कर लगाने होते हैं, डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस में कई सारे पेपर जैसे third party agreement, home loan agreement आदि शामिल होते हैं। मिनिस्ट्री ने एक नोटिफिकेशन जारी कर होम लोन को डिजिटल डॉक्यूमेंटेशन कैटेगरी में ला दिया है। अब सभी बैंक और होम लोन कंपनियां इस पर काम कर रही हैं। डिजिटल प्रोसेस शुरू होने के बाद होम लोन लेने की प्रक्रिया पूरी तरह से पेपरलेस हो जाएगी, यानी कागज रहित हो जाएगी। अब खबर एयर इंडिया से जुड़ी हुई है। टाटा समूह की एयरलाइन एयर इंडिया ने 12 विमान लीज पर लिए हैं। इनमें ए तीन सौ बीस नियो और बोइंग 777 दोनों विमान शामिल हैं। इन विमानों को एयरलाइन के बेड़े में 2023 की पहली छमाही में शामिल किए जाने की उम्मीद है। नए विमानों को एयरलाइन के छोटे, मध्यम और लंबे मार्गों के लिए तैनात किया जाएगा। एयर इंडिया ने कहा कि इस साल जनवरी में अपने निजीकरण के बाद उसने 42 विमान लीज पर लिए हैं। एयर इंडिया ने कहा कि वो घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर संपर्क और उड़ानों के फेरे बढ़ाने के लिए प्रतिबद्ध है। ईपीएफओ की तरह अब ESIC भी करेगी शेयर बाजार में निवेश। सरकार के सामाजिक सुरक्षा निकाय कर्मचारी राज्य बीमा निगम ने अपनी सरप्लस फंड को एक्सचेंज ट्रेडेड फंड यानी ईटीएफ के जरिए शेयर बाजार में निवेश करने के प्रस्ताव को मंजूरी दी है। श्रम मंत्रालय ने कहा कि निवेश में विविधता लाने और विभिन्न डेट इंस्ट्रूमेंट में अपेक्षाकृत कम रिटर्न के कारण ईटीएफ के जरिए इक्विटी में निवेश को मंजूरी दी गई है। शुरुआत में सरप्लस फंड का पाँच फीसदी हिस्सा ही निवेश किया जाएगा। दो तिमाहियों में समीक्षा के बाद धीरे-धीरे इसे पंद्रह फीसदी तक बढ़ाया जाएगा। यह निवेश एक्सचेंज ट्रेडेड फंड्स यानी निफ्टी 50 और एक्सचेंज और सेंसेक्स तक ही सीमित रहेगा। इसका प्रबंधन एएमसी के फंड मैनेजर्स करेंगे। अब चलते हैं बुलेटिन की अगली खबर पर, जो है बुलेटिन की छठी खबर। ये खबर है नई कार खरीदने के लिए डिस्काउंट का इंतजार कर रहे जो लोग हैं उनके लिए। अगर आप भी नई कार खरीदने के लिए ईयर एंड डिस्काउंट का इंतजार कर रहे हैं तो ये खबर आपको निराश कर सकती है। कार कंपनियां दिसंबर में कारों पर, खासकर सबसे ज्यादा बिकने वाले मॉडल्स पर डिस्काउंट देने से बच सकती हैं। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक इस साल Hyundai Creta, Tata Punch, Maruti Ertiga और ब्रेजा जैसे मॉडल्स पर कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगा। सेडान और एसयूवी पर कैश डिस्काउंट इस बार मुश्किल है क्योंकि इनकी डिमांड बहुत ज्यादा है। चिप शॉर्टेज की वजह से सेडान और एसयूवी की वेटिंग लिस्ट पहले ही काफी लंबी है। ऐसे में इन पर डिस्काउंट देकर कंपनियां इस वेटिंग लिस्ट को और नहीं बढ़ाना चाहेंगी।
नजर डालते हैं अगली खबर पर बुलेटिन की, जो है मारुति सुजुकी इंडिया से जुड़ी हुई। अब हमारी ये जो अगली खबर है मारुति सुजुकी इंडिया से जुड़ी हुई। देश की सबसे बड़ी कार company Maruti Suzuki India चालू वित्त वर्ष में 20 लाख इकाइयों के उत्पादन लक्ष्य से कुछ अंतर से चूक सकती है। कंपनी के senior executive officer Shashank Srivastava ने कहा कि कंपनी अब भी अपने लंबित ऑर्डर को पूरा करने के जरिए इस चुनौती को पूरा करने की उम्मीद कर रही है। कंपनी के पास तीन लाख पिछहत्तर हजार ऑर्डर पेंडिंग पड़े हैं। इससे पहले इस साल अगस्त में मारुति सुजुकी इंडिया ने कहा था कि वो अपना उत्पादन बढ़ाएगी और चालू वित्त वर्ष में सेमीकंडक्टर की उपलब्धता में सुधार के साथ 20 लाख इकाइयों की चुनौती को पूरा करेगी। सेमीकंडक्टर की कमी की वजह से वित्त वर्ष की शुरुआत में उत्पादन कुछ प्रभावित हुआ था, हालांकि अब इसमें कुछ सुधार हुआ है। दिसंबर में मिलेगा फिर से कमाई का मौका, क्योंकि real estate company Signature Global इस महीने के अंत तक अपना हजार करोड़ रुपए का IPO ला सकती है। कंपनी मुख्य रूप से सस्ते मकान बनाने पर ध्यान केंद्रित करती है। सिग्नेचर ग्लोबल लिमिटेड को 24 नवंबर को सेबी से IPO की मंजूरी मिल गई है। कंपनी ने जुलाई में सेबी के पास IPO दस्तावेज जमा कराए थे। IPO के तहत कंपनी साढ़े सात सौ करोड़ रुपए के नए शेयर जारी करेगी और ढाई सौ करोड़ रुपए की बिक्री पेशकश लाएगी। दिल्ली एनसीआर की कंपनी सिग्नेचर ग्लोबल ने 2014 में अपनी सब्सिडरी सिग्नेचर बिल्डर्स के जरिए परिचालन शुरू किया था। कंपनी ने सबसे पहले हरियाणा के गुरुग्राम में छह दशमलव एक तीन एकड़ जमीन पर सोलोरा परियोजना पेश की थी। आरआर काबेल भी लाएगी IPO. आरआर ग्लोबल समूह की वायर काबेल की विनिर्माता कंपनी आरआर केबल अपना IPO लाने की तैयारी में है और इसके लिए वो अगले वर्ष मई में सेबी के पास आरंभिक दस्तावेज दाखिल करेगी। आरआर ग्लोबल के एमडी और चेयरमैन श्री गोपाल काबरा ने बताया कि आरआर काबेल की 2023-24 की तीसरी तिमाही में अपना IPO लाने की योजना है। उन्होंने बताया कि कंपनी का लक्ष्य 2025-26 तक कारोबार लगभग दोगुना यानी ग्यारह हजार करोड़ रुपए करने का है। अक्टूबर नवंबर 2024 तक IPO लाने के लिए सेबी के पास दस्तावेज मई में जमा कराए जाएंगे। आरआर काबेल का राजस्व 2021-22 में करीब अड़तालीस सौ करोड़ रुपए था और चालू वित्त वर्ष में के अंत तक ये करीब 25% की वृद्धि के साथ करीब 6000 करोड़ रुपए रहने का अनुमान है। खबरों के आज के इस सफर को यहीं पर देते हैं विराम। उम्मीद है आपको ज़रूर पसंद आया होगा हमारा ये कार्यक्रम। अगर आप इस तरह काम की खबरें सुनते और देखते रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और हाँ, अपनी पसंद नापसंद अपने सवाल बताने के लिए कमेंट ज़रूर करें। अगर आप Money9 के अन्य खास कार्यक्रमों को भी देखना चाहते हैं तो Money9 ऐप को ज़रूर डाउनलोड कर लें। अब आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए शुभ रात्रि, गुड नाइट।